शेतान की नानी निकली आध्या साबित किया अपनी इस हरकत से नमस्कार दोस्तों स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने चैनल हंग्री स्पिरिट्स में हंग्री स्पिरिट्स देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजुशर्मा दिल से स्वागत करती हूँ आज की कड़ी में आध्या ने बहुत सी असी हरकते की जिनकी तरफ अपने आप ही ध्यान चाता है नाशुक्री आध्या तो पहले से ही थी आज सामने से सिर्फ और सिर्फ आध्या के साथ ही अनुपमा ने पूरा समय बिताया उसकी जान बचाने से लेके उसको रेस्टरेंट तक लाने तक मगर फिर भी आध्या ने अपनी शैतानी बच्चो वाले शैतानी नहीं जो शैतान दिमाग की शैतानी होती है उससे वो बाज नहीं आई बात करते हैं पहले वही निवेदर जिनोंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लिजिए साथ में दोस्तों बेल आइकोन दबाईएगा ताकि आपको हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे हैं अब मैं ज़रूर कहूंगी कि अनुच को आध्या से कुछ सीखना चाहिए यह चलाकिया तो कम से कम सीखनी ही चाहिए जो आध्या के पास है जो presence of mind आध्या के पास है और जो उसका mission clear है आध्या के पास वो वानिपाते है अनुष सच में आधिया का बच्चा ही लग रहा है आज की डिट में क्योंकि आधिया ने आज ये साबित कर दिया कि वो इस समाज में कितनी सेंटर्ड होके चल रही है उसका मिशन क्लियर है तो उससे पहले जो भी चीजे उसके साथ हो रही है उनको उसी हिसाब से लेगे कि य मुझे लगा था आप सबको लगा था कि आधिया इतनी नफरत करती है अनुपमा से कि उसका हाथ तक नहीं पकड़ेगी यूकि अनुपमा ने छोटी भी कहा अनुपमा ने बहुत कुछ कहा और आधिया को छोटी के नाम से ही चिड मच्री शुरू हो जाती कि मैं छोटी नह समझ में आता है मगर आधिया जहां पे भी थी आधिया हमेशा इस सब के बीच में भी अनुपमा से नफरत करना नहीं बूली यह हम पहले भी देख चुके है आधिया जब एक्सिडेंट वाले स्पॉट पे थी तब भी आधिया अनुपमा से नफरत करना नहीं बूली आधि यहां पर आद्या बड़ी भी हो चुकी है और सयानी भी हो चुकी है इसलिए उसको लगा कि अभी बचना ही priority है और सही बात है बचना priority है उसने अनुपमा का हाथ थामा अनुपमा के साथ डर दर तर डर एस्टरंट में भी गई पानी पिया जूस किया एनर्जी लिए और फिर आगे अपनी उसी mode में फिर शुरू हो गई अनुपमा को सुनाना अनुपमा का जो भी है अपमान करना वो सब करना उस्से शुरू कर दिया यहां तक मुझा समझ में आता है यह चीजे सब समझ में लगा उसने मम्मी का हाथ थामाग घर पहुंची या स्पाइसन जो भी रेस्टोन भी वही घर है अनुपमा का वहां तक सब समझ में आता है मगर यह बात बिल्कुल समझ में नहीं आती कि जिन मम्मी पापा ने तुमारी जिंदगी के लिए अपनी जिंदगी दाओं पे लगा दी जो इतना लेक्चर अनुपमा ने आध्या को सुनाया यह पूरा लेक्चर यह पूरा इमोशनल ट्रॉमा जिसमें आध्या चुपचाप खड़ी सुनती रही अनुपमा की बातों को और फिर जब शुरुती सामने आई अनुच सामने आये तो यह शेतान की नानी अपने मिशन को नहीं भूली कि शुरू को घर पे लाना है शुरू की शादी पॉप से करवाना है यही मौका मिला आध्या को जिसमें वो अपने पॉप्स के दिमाग में यह डाल दे कि मेरे लिए सिर्फ शुरू ही कीमती है इसलिए उसने पॉप्स को गले नहीं लगाए जबकि नॉर्मल हलातों में जितनी आध्या डरी हुई थी जितना वो उस आदमी से उस गुंडे से भागी थी इस पूरे ट्रॉमा के बाद उसका अपने पॉप्स को गले लगाना बनता था पॉप्स के साथ जाके लिपट के रोना बनता था नॉर्मल बच्चे ऐसा ही करते हैं भाई मुझे याद है मैं बच चोटी थी तो मेरे पाउं पे वो स्कूल में चोट लगी थी पाउं जल गया था कुछ किचन की क्लासी का कुछ होता है तो मैं अपने डीचर से डरके मैं घर की तरफ बागी तो एक आंसू मेरा नहीं गिरा था रास्ते में सिर्म मेरा मिश्यन था मुझे घर पे पहुंचना है रास्ते में लोगों ने पूछा भी बेटा रुक जा पट्टी कर वाले ये करण नहीं मैं एक पैर पे चलते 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 अपने घर तक पहुंचके मगर जैसे ही घर पहुंची सामने अपनी मा को देखा मेरे आसू रुके नहीं किसी और को मैंने गले नहीं लगाया रास्ते में बहुत सारे क्योंकि आपको पता है मुहले गलियों में कैसे होते हैं लोग अपने ही होते हैं किसी को नहीं मैंने इंपोर्टेंस दी क्योंकि मुझे मेरे घर मेरी मा के पास पहुंचना था यहां पे चोटी के लिए इस समय कौन इंपोर्टेंट था उसके पॉर्प्स मगर वो शेतान लड़की अपने पॉप्स के पास भी नहीं गई उसने अपना मिशन क्लियर रखा सीधी जाके अपने शुरू के पास गले लगी क्योंकि इनको मैं साबित कर दूँ कि शुरू मेरे लिए कितनी इंपोर्टेंट है और मुझे शुरू ही चाहिए मम्मी के तोर पॉप्स की इंसल्ट करूँगी और पॉप्स के मन में क्लियर कर दोगी कि आपका डिसीजन गलत था आपको शुरू के साथ ही शादी करनी चाहिए यह औरत हमारे बीच में नहीं आ सकती कौन कहता है यह अध्या छोटी है जो इतने लोगों की लाइफ को चला रही है वो छोटी कैसे हो सकती है भाई तो आज तो इसने पूरा शेतान की नानी वाला ही काम किया है कि जो लोग मुझे प्यार करते हैं क्योंकि ये सब लोग आध्या को प्यार करने वाले लोग है जो लोग मुझे प्यार करते हैं वो इस बात का भुगतान करें भई मुझे प्यार करना इतना असान नहीं है मुझे जो चाहिए अगर आप मुझे वो नहीं दोगे तो मैं किसी भी लेवल पे जा सकती हूँ क्योंकि आप मुझे प्यार करते हो आप भुगतो आप करो मेरे डिमांड्स पुरी तो ये तो अनुझ भुगते का भाई आगे क्योंकि आद्या ने तो अपना decision आज सुना दिया है मुझे तो आज ये शेतान की नानी से भाई कम नहीं लगी है क्योंकि इस तरह की सोच रखना इतनी clarity रखना चाहे गलत ही क्यों नहों ये शेतान कर सकते हैं या फिर वो इंसान कर सकते हैं जो pure hearted हो क्या कहते हूं आप क्मेंट कीजेगा देखते रहिए चैनल हंगरी स्पिरिट्स है कि सुमाच